नमस्कार, मेरा नाम है निखिल और आप सभी का स्वागत है Drishti IAS यूट्यूब चैनल पर। आज हम रीजनिंग का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करेंगे, दिशा परीक्षण, डायरेक्शन टेस्ट। तो टॉपिक हम शुरू कर रहे हैं तो हम जान लेते हैं दिशा परीक्षण में किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, दिशाएं कौन-कौन सी होती हैं और किस तरह से हमें इनको सॉल्व करना है। तो शुरुआत करते हैं दिशाओं से। दिशाएं कितनी होती हैं? इन जनरल हम अगर बात करें पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से तो आठ दिशाएं हम मान के चलते हैं। कौन-कौन सी? पूर्व यानी ईस्ट, पश्चिम वेस्ट, उत्तर यानी नॉर्थ, दक्षिण यानी साउथ। ये तो चार मुख्य आपकी दिशाएं हो गई। इसके अलावा इनके जो बीच में दिशाएं बनेंगी वो भी होंगी चार दिशाएं। कैसे? जैसे उत्तर और पूर्व के बीच में जो दिशा बनेगी उसको हम बोलते हैं उत्तर पूर्व या पूर्वोत्तर भी इसको बोलते हैं। उत्तर पूर्व मतलब नॉर्थ ईस्ट, नॉर्थ ईस्ट। इसी प्रकार से जो दो मेन दिशाओं के बीच में जो दिशा होगी हम उसको क्या बोलेंगे? जैसे पूर्व और दक्षिण के बीच में दक्षिण पूर्व, इसको बोलेंगे दक्षिण पूर्व यानी साउथ ईस्ट। इसी प्रकार से दक्षिण और पश्चिम के बीच में दक्षिण पश्चिम, दक्षिण पश्चिम क्या हो जाएगा ये साउथ वेस्ट, मैंने एस डब्ल्यू लिखा है। इसके बाद में उत्तर और पश्चिम को की, की जो बीच की दिशा होगी उसे बोलेंगे उत्तर पश्चिम, इन दोनों के मध्य की दिशा यानी नॉर्थ वेस्ट। ये दिशाएं होंगी। ये आठ मेन दिशाएं हैं जिनके आधार पर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इनके अलावा दो और दिशा हो सकती हैं अगर हम इन जनरल बात करें, जैसे किसी भी पॉइंट से ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ, दो दिशाएं और हो सकती हैं, ऊपर की तरफ नीचे की तरफ, इन आठ के अलावा। लेकिन उन पर क्योंकि क्वेश्चन नहीं आता है तो हम उस पर चर्चा भी नहीं करेंगे। ये दिशाएं इंपॉर्टेंट हैं, आपको ये पता होना चाहिए कि कहां पर कौन सी दिशा होती है। अब देखिए एक और इंपॉर्टेंट इसमें पॉइंट है, वो क्या है? जब हम बात करते हैं दिशाओं की, मैंने यहां पर लिखा है पूर्व।
मैं इसके स्थान पर कुछ और भी लिख सकता था, कोई भी दिशा लिख सकता था। ये केवल रिप्रेजेंट करने का, दर्शाने का तरीका है कि आपने पूर्व यहाँ पर लिखा है। लेकिन ये की बात हमेशा याद रखनी है कि पूर्व के क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, घड़ी के सुई की घूमने की दिशा में हमेशा दक्षिण आता है। पूर्व के क्लॉकवाइज डायरेक्शन में हमेशा क्या आता है, दक्षिण आता है। तो ये याद रखना है। चाहे आप ऐसे, इसके अलावा दूसरा डायग्राम भी ऐसे बना सकते हैं, आप पूर्व ऊपर भी लिख सकते हैं, लेकिन इसके क्लॉकवाइज डायरेक्शन में आप यहाँ पर क्या लिखेंगे, दक्षिण। और पूर्व है तो पूर्व के अपोजिट में आ जाएगा पश्चिम, और इसी प्रकार दक्षिण के अपोजिट में क्या आ जाएगा, उत्तर। तो आप एक पॉइंट ये याद करके रखिएगा कि पूर्व के क्लॉकवाइज डायरेक्शन में 90 डिग्री पर क्या होता है, दक्षिण होता है। इन पर हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और दो बातें आपको और याद रखनी है, क्या, के और से। जैसे क्वेश्चन में पूछा जाता है कि इसका ए का घर बी से किस दिशा में है, तो बी से या बी के किस दिशा में है, तो के या से वर्ड जब आ जाता है, शब्द आ जाते हैं, तो हमें उन्हें आधार मानना होता है। और जिसको हम आधार मानते हैं, मान लो अगर ए को आपने आधार मानना है तो आप इस पर ये आपका जो ओ है ओरिजिन हो जाएगा, जो ओ यहाँ पर मेन बिंदु है, जो मुख्य बिंदु यहाँ पर रहेगा ओरिजिन पॉइंट, ये आपका ओ हो जाएगा ए, ठीक है। जिससे भी तुलना की जाए, ए के सापेक्ष क्या है, बी के सापेक्ष क्या है, बी से कहाँ पर है, तो ए को या बी को जिससे भी पूछा है, जिसके बाद में से लग जाएगा, उसको हम आधार मानेंगे। अब हम बात करेंगे क्वेश्चंस की, क्वेश्चन के थ्रू और इसको बेहतर तरीके से समझेंगे, देखेंगे किस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। चलिए शुरू करते हैं। एक व्यक्ति पूर्व दिशा की ओर 10 किलोमीटर चलता है, उसके बाद वह उत्तर दिशा की ओर मुड़कर 5 किलोमीटर जाता है, उसके बाद वह पूर्व दिशा की ओर चलकर 5 किलोमीटर जाता है, अंत में दक्षिण की ओर 5 किलोमीटर चलकर रुक जाता है। प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है? अब हमने डायरेक्शन अभी देखी थी किस तरह से डायरेक्शन होती है, ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ, साउथ। हम इसी के आधार पर अपना डायग्राम ड्रॉ करेंगे, बनाएंगे। कैसे? जैसे जैसे पॉइंट वाइज दिया गया है हम पॉइंट वाइज पुट करते जाएंगे। वैल्यू क्या है? एक व्यक्ति पूर्व की ओर 10 किलोमीटर चलता है। यहां से अगर आप शुरू करें तो यहां से उसने चलना शुरू किया पूर्व की ओर, यानी इस पॉइंट से पूर्व की ओर, तो 10 किलोमीटर ये गया, यहां पर इस पॉइंट पर पहुंच गया, यहां तक सोल्व किया। उसके बाद वह उत्तर दिशा की ओर मुड़कर, उत्तर दिशा यानी ऊपर की तरफ, इस वाले पॉइंट से ऊपर की तरफ, ऊपर की तरफ गया कितना, 5 किलोमीटर ऊपर की तरफ जाता है।
यहां तक सोल्व किया। उसके बाद वह पूर्व दिशा की ओर चलकर पांच किलोमीटर जाता है। इसके बाद में फिर कहां गया? पूर्व दिशा, पूर्व मतलब यहां पर कितना गया? पांच किलोमीटर, पांच किलोमीटर इधर से भी गया। इसके बाद में क्या है? अंत में वह दक्षिण की ओर पांच किलोमीटर जाता है। दक्षिण की ओर पांच किलोमीटर जाता है मतलब इस पॉइंट से दक्षिण की तरफ, इस पॉइंट से दक्षिण की तरफ मतलब नीचे की तरफ, तो यहां पर गया पांच किलोमीटर जाता है और रुक जाता है, मतलब कहां पर रुका? इसका जो एंड पॉइंट है वो यहां पर आ गया। अब वह प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है? अब देखो यहां पर मुड़ा था पांच किलोमीटर गया था, ये कितना था पांच और ये भी कितना है पांच, ये दोनों बराबर दूरी है। इन दोनों के बीच की दूरी कितनी है? पांच किलोमीटर, मतलब इन दोनों के यहां से लेके इस पॉइंट से यहां तक की दूरी भी कितनी आ जाएगी आपकी? पांच, ये इसके बराबर, ये इसके बराबर, यानी कितना हो जाएगा? पांच किलोमीटर। प्रारंभिक बिंदु यानी कि प्रारंभिक बिंदु क्या है आपका? ये है, और अंतिम बिंदु ये है, अंतिम पॉइंट ये है। इन दोनों के बीच की दूरी बतानी है, प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है? दस किलोमीटर ये प्लस पांच किलोमीटर ये, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? दस प्लस पांच, यानी कि टोटल कितनी डिस्टेंस आ गई? पंद्रह किलोमीटर। ऑप्शन डी आपका सही है। इस तरह के जब क्वेश्चन आते हैं तो आपको जनरली ये, ये या तो ये पूछता है कि अंतिम से प्रारंभिक की दूरी या प्रारंभिक से अंतिम की दूरी, या कई बार दिशाएं भी पूछता है, तो हम उसी के अकॉर्डिंग आपको आंसर देना होता है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, देखते हैं। शहर डी शहर एफ के पूर्व में है, ये तो आप समझ समझ ही लीजिएगा कि आपको ये तो बनाना ही है। East, west, north and south, ये आपने बना के रखा है। इसके बाद में क्वेश्चन शुरू करते हैं और जैसे जैसे क्वेश्चन दिया है हम वैल्यू को पुट करते चले जाते हैं। क्या कहा है? शहर डी शहर एफ के पूर्व में है। अगर शहर एफ यहां पर है, शहर एफ यहां पर है, तो शहर डी, शहर डी कहां होगा? शहर एफ के पूर्व में। अगर शहर एफ यहां पर है तो पूर्व यहां पर होगा। शहर डी शहर एफ के पूर्व में है, यानी डी कहां पर है? यहां पर है। एफ का पूर्व, एफ से तुलना है, एफ के कंपैरिजन में ये पूर्व में है, ईस्ट में है, ठीक है। इसके बाद में देखते हैं शहर बी शहर डी के उत्तर में है। शहर बी डी के क्या है? उत्तर में। अगर डी यहां पर है तो बी कहां पर है? ऊपर की तरफ, यानी उत्तर में। तो शहर बी कहां पर है? ये है ऊपर, क्या? शहर बी, शहर बी शहर डी के, डी से तुलना है, डी पे आपका ओरिजिन पॉइंट है, डी से उत्तर में है। तो हमने लिख दिया शहर बी शहर डी के उत्तर में है, यहां तक हुआ। शहर डी के उत्तर में है, शहर एच शहर बी के दक्षिण में है। जो शहर एच है, एच वो शहर बी के दक्षिण में है। अब बी का दक्षिण क्या होगा? अगर बी यहां पर लिखा हो तो बी का दक्षिण नीचे की तरफ, नीचे की तरफ एच के होने की क्या क्या संभावनाएं हैं? एच कहां कहां पर हो सकता है? एच यहां पर भी हो सकता है इन दोनों के बीच में, एच डी के स्थान पर भी हो सकता है और एच नीचे भी हो सकता है। हो सकता है कि नहीं हो सकता? क्यों हो सकता है? शहर एच शहर बी के दक्षिण में है, बी के नीचे की तरफ है, बी के नीचे की तरफ तो कहीं भी हो सकता है ना, कोई उसने डिस्टेंस नहीं दी है। तो आपको भी क्या मानना है, तो अपने हिसाब से तो मान नहीं सकते कि यहीं पर होगा एच या इतनी ही दूरी पर होगा। तो एच की पॉसिबिलिटीज बनेगी, या तो डी से ऊपर हो या डी के बराबर में हो या डी के नीचे हो। तो बी की तुलना में साउथ में है शहर एच। अब इसके बाद में देखना है क्या है हमें, शहर एफ की किस दिशा में है। तो हमें क्वेश्चन में बताना है शहर एच, शहर एच एफ से किस दिशा में है। अगर एच यहां पर है तो यहां से दिशा क्या आ जाएगी इसकी, ये वाली डायरेक्शन आ जाएगी। क्यों? क्योंकि एफ से कंपैरिजन करके बताना है ना। अगर शहर एच यहां पर है तो नॉर्थ ईस्ट हो जाएगा ये यहां पर। अगर सामने की तरफ एच यहां पर है, सामने की तरफ, तो किस दिशा में आ जाएगा? ईस्ट में, यानी पूर्व में। अगर एच यहां पर है तो पूर्व में आ जाएगा। अगर एच यहां पर है तो कौन सी डायरेक्शन आ जाएगी? साउथ ईस्ट, साउथ ईस्ट में आ जाएगा। तो ये तीन पॉसिबल डायरेक्शन है। तो ये पूर्व आंसर नहीं होगा, दक्षिण पूर्व डेफिनेटली नहीं होगा। दक्षिण पूर्व में कोई जरूरी नहीं है ना कि दक्षिण पूर्व ही हो, दक्षिण पूर्व ये वाला ही हो, या उत्तर पूर्व है, ये जरूरी नहीं है, ये भी हो सकता है। इन तीनों में से कोई भी पॉसिबिलिटीज है, ये तीनों आंसर नहीं है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी सही, कि इस प्रश्न का उत्तर देने के लिए जो आंकड़े दिए गए हैं वो सफिशिएंट नहीं है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर और समझते हैं। कविता पूर्व में 10 फीट ए से बी की ओर चलती है। फिर से वही करेंगे हम, पहले तो यही बना लेंगे। ये बनाने का फायदा ये है, आपको याद रहेगा कि पॉइंट से, जिस पॉइंट से हम डायरेक्शन बता रहे होंगे उससे किस दिशा में हमें जाना है। क्या बताना है सबसे पहले? पूर्व, east, west, north and south. हमने डायरेक्शंस बना लिए हैं कि इसके अकॉर्डिंग हम अपना जो मैप, जो अपना डायग्राम है वो ड्रॉ करेंगे। कविता पूर्व में 10 फीट ए से बी की ओर चलती है। पूर्व में 10 फीट ए से बी की ओर, पूर्व में, यहां से पूर्व की ओर, ए से बी की ओर, यहां से यहां पर पहुंची है, ठीक है। पूर्व में 10 फीट, तो इन दोनों के बीच की डिस्टेंस कितनी है? 10 फीट है, 10 फीट है।
फिर वह दाहिनी ओर मुड़ती है। अब ये जो शब्द आया है दाहिनी, यानी कि राइट साइड में। अब इनको आइडेंटिफाई करने के लिए सबसे आसान तरीका ये होता है, उस प्लेस को पर खुद को रख दो। जैसे अब ये यहाँ पर है, बी तक पहुँची, तो इस तीर के स्थान पर खुद को रख दो और उसी डायरेक्शन में देखो जिस जिस डायरेक्शन में तीर है। मतलब बी अभी यहाँ पर है ना, इसके स्थान पर खुद को रखेंगे तो दाहिनी तरफ आपका होगा राइट हैंड। राइट हैंड मतलब नीचे की तरफ। यहां से अगर आप रख के देखोगे कि सामने की तरफ, तो आपका राइट हैंड ये आएगा, ये मतलब नीचे की तरफ। तो नीचे की तरफ की बात कर रहा है, क्या कह रहा है वह दाहिनी ओर मुड़ती है, मतलब इस तरफ मुड़ा, कविता इस तरफ मुड़ती है और तीन फीट चलती है। चली कितनी यहां से, तीन फीट, थ्री, तीन फीट चली यहां से, दाहिनी ओर मुड़ी और तीन फीट चली। फिर वह दाहिनी ओर, अब जो उसकी दिशा है वो नीचे की तरफ है, अभी नीचे की तरफ जा रही है, फिर से दाहिनी ओर, खुद को फिर से यहीं पे रखो, नीचे की तरफ अगर आप देख रहे हो तो दाहिनी ओर किस साइड होगा, राइट हैंड की तरफ दाहिनी ओर, मतलब दाहिनी मतलब राइट हैंड, तो इस साइड मुड़ना है। फिर वो उसने क्या किया, इस साइड पे पर मुड़ी और चौदह फीट चलती है। चली कितनी यहां से मुड़ के, चौदह फीट, यानी फोर्टीन फीट। इसके बाद में देखते हैं अब वह ए से कितनी दूरी पर है। तो ए से दूरी बतानी है, तो ए से, ए तो इस पॉइंट पे था और लास्ट पॉइंट है ये। अगर मैं इसको डी कहूं तो ए और डी के बीच की दूरी बतानी है। ए से डी कितनी दूरी पर है, ए से डी। अब ए से डी बताना है तो हमें क्या बताना होगा, ये वाली डिस्टेंस बतानी होगी। ए से ये वाली डिस्टेंस डी, ये वाली डिस्टेंस बतानी है। ए से डी कितनी दूरी पर है। अगर ये तीन फीट है तो ये भी कितना होगा, थ्री फीट होगा। ये चौदह फीट है और ऊपर कितना था, दस फीट, तो ये वाली जो डिस्टेंस होगी यहां से इस पॉइंट से इस पॉइंट की ये कितनी होगी, टेन फीट। दस फीट ये, दस फीट ये, तीन फीट ये था, तीन फीट ये, बाकी कितना बचा, टोटल तो चौदह है ना, तो ये कितना बचा, चार फीट। ठीक है, अब हमें क्या चीज पता चली कि ए से इस पॉइंट की दूरी है तीन फीट, इस पॉइंट से इस पॉइंट तक की दूरी है चार फीट, लेकिन हमें बताना क्या है, ए से डी की दूरी। जब इस तरह का क्वेश्चन आता है कि ए से डी कितनी दूरी पर है और आपको शॉर्टेस्ट डिस्टेंस बतानी होती है, न्यूनतम दूरी बतानी होती है, तो आप क्या करते हैं, इस पॉइंट से इस पॉइंट निकालने के लिए हम एक अलग से ट्राइंगल बना के समझते हैं। ये आपका हो गया ट्राइंगल का, ट्राइंगल का कर्ण। ट्राइंगल क्या बना, ये वाला आपका ट्राइंगल बना। ट्राइंगल मतलब त्रिभुज। तो कैसे निकालेंगे हम, देखो अब इसको अलग से अगर हम समझे, ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट डी है, इसको भी कुछ मान लीजिए, मान लीजिए ये पॉइंट सी है, ये कितना है थ्री फीट, ये है फोर फीट। अब इसमें कौन सी चीज क्या है, ये आपका कर्ण होता है, ये आपका लंब है और ये आपका आधार है, आधार। अब जब इस तरह का ट्रायंगल बनता है, इस तरह का त्रिभुज बनता है, तो ये वाला एंगल आपका 90 डिग्री है। ये वाला एंगल कितना है? 90 डिग्री, मतलब समकोण त्रिभुज। और समकोण त्रिभुज के लिए एक थ्योरम होती है, क्या? कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। लिख के समझते हैं इसको क्या होता है। कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, आधार का वर्ग। कर्ण का स्क्वायर मतलब हमें यही तो निकालना है, एडी कर्ण निकालना है, तो एडी का स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, लंब कितना है, तीन फीट है, तीन का स्क्वायर प्लस आधार कितना है, चार है, तो चार का स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा, तीन का स्क्वायर नौ प्लस चार का स्क्वायर सोलह, यानी बराबर पच्चीस के। मैं ये कह सकता हूं एडी स्क्वायर बराबर कितना आया, पच्चीस के आ गया। अब आपको क्या निकालना है, एडी की वैल्यू। तो एडी कितना हो जाएगा, एडी बराबर अंडर रूट पच्चीस, यानी कि पांच फीट। कितना आ गया, पांच फीट। तो एडी की वैल्यू आई आपकी पांच फीट। यहाँ पर आंसर भी क्या हो जाएगा आपका, पांच फीट। ऑप्शन कौन सा है, ऑप्शन सी सही आंसर है। तो ये आपको याद रखना है कि कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। जहां भी आपको इस डायरेक्शन में जहां भी आपको इस तरह का त्रिभुज मिले, मतलब समकोण त्रिभुज मिले और आपसे कर्ण पूछा गया हो, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस पूछी गई हो, तो आप ये लगाएंगे कि कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, इसका वर्ग इसके और इसके वर्ग के योग के बराबर होता है। इस तरह से क्वेश्चन सॉल्व करना है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, देखते हैं। दीपक पूर्व की ओर मुंह करके खड़ा है, वह 135 डिग्री वामावर्त घूमता है, उसके बाद वह 90 डिग्री घड़ी की दिशा में घूमता है। अब दीपक किस दिशा की ओर देख रहा है? अब एंगल की बात हो गई, हम एंगल को समझ लेते हैं पहले। देखो, जब एक सर्कल बनाते हैं तो ये 360 डिग्री का एंगल होता है। जैसे आप पाई चार्ट में भी पढ़ेंगे, जब ये पूरा सर्कल बन जाता है किसी पॉइंट पे, जैसे इसी पॉइंट पे ऐसे पूरा सर्कल बन जाए तो वो 360 डिग्री होता है। अब जैसे हम भुजाओं की बात करें, जो आपकी दिशाएं हैं उसमें ये 90 डिग्री, 90 डिग्री, ये भी 90 डिग्री, ये भी 90 डिग्री और ये भी कितना होगा, 90 डिग्री होगा। यानी 9 चौक 36, टोटल मिला के पूरा सर्कल कितना हो गया, अगर पूरे सर्कल की बात करूं 360 डिग्री होता है। अब इन्हीं के आधार पर जो हमारी भुजाएं हैं वो भी एंगल्स में बटी हुई हैं। कैसे बटी हुई हैं?
East, west, north and south. इनके बीच में कौन सा है? नॉर्थ ईस्ट। यहां पर क्या है? साउथ ईस्ट। यहां पर है साउथ वेस्ट और ये है नॉर्थ वेस्ट। ये डायरेक्शन है। ये पूरा 90 डिग्री है तो ये वाला कितना बचा? 45, 45 डिग्री। सारे पार्ट्स कितने कितने के बराबर हो गए? ये 45 45 45 45, आठ पार्ट्स में डिवाइड है। 45 गुणा आठ कितना हो जाएगा? 360। अब आते हैं क्वेश्चन पे। दीपक पूर्व की ओर मुंह करके खड़ा है। पूर्व की ओर मतलब इस साइड देख रहा है, पूर्व की तरफ देख रहा है। अब वह 135 डिग्री वामावर्त घूमता है। वामावर्त घूमने का मतलब है एंटी क्लॉकवाइज। वामावर्त घूमता है मतलब घड़ी की सुई की विपरीत दिशा में घूमता है। घड़ी की सुई कैसे घूमती है? ऐसे घूमती है, ठीक है। तो ये विपरीत दिशा में मतलब विपरीत ऐसे करके घूमेगा इस दिशा में। तो यहां से घूमा, ये इस पॉइंट पे इधर देख के खड़ा था, ये किधर घूमा? 135 डिग्री। अगर यहां से घूमना शुरू किया उसने तो 90 डिग्री तो ये हो गया, 90 डिग्री तो ये वाला पार्ट हो गया 90 और 45 ये और, मतलब अब इसका मुंह किधर हो जाएगा? यहां पर हो जाएगा, इस डायरेक्शन में, मतलब नॉर्थ और वेस्ट डायरेक्शन में ये देख रहा होगा। 135 डिग्री घूमने के बाद में 135 डिग्री कितना होता है? 90 प्लस 45, 90 डिग्री तो यहां से लेके इधर घूम गया। अगर ये ईस्ट था और ये नॉर्थ था तो ईस्ट से नॉर्थ की तरफ 90 डिग्री हुआ और 45 डिग्री और घूम गया। ये कितना बचा? ये 45 डिग्री और घूम गया। तो इसके डायरेक्शन अभी क्या है? North west. इसके बाद में उसके बाद वह है 90 डिग्री घड़ी की सुई सुई की दिशा में। तो इसके बाद में घड़ी की सुई कैसे घूमती है? ऐसे घूमती है, इस तरह, इस तरह से घूमती है। तो 90 डिग्री घूमना है तो 45 ये और इसके बीच में 45 और ये, तो इसकी डायरेक्शन अभी क्या हो गई? ये वाली डायरेक्शन हो गई, यानी कि नॉर्थ ईस्ट। यहां से देखो कौन सी डायरेक्शन हो गई इसकी? North east. अब दीपक किस दिशा में देख रहा है? नॉर्थ ईस्ट दिशा में देख रहा है, यानी कि उत्तर पूर्व दिशा में। ऑप्शन सी सही है। जैसे जैसे दे रखा है उसी के हिसाब हमने जो है उसको घुमा दिया, उसके जो फेस है उसको चेंज कर दिया। पहले 135 डिग्री घुमा एंटी क्लॉकवाइज, फिर 90 डिग्री घुमा क्लॉकवाइज, आपने बता दिया। ठीक है, इस तरह से आप आंसर निकाल लेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, एक दिन सूर्योदय होने के बाद रमेश और रतीश एक बाग में एक दूसरे की ओर पीठ करके खड़े थे। सुमेश की परछाई बिल्कुल उसके बाईं ओर पड़ रही थी। रतेश का मुंह किस दिशा की ओर है? अब देखो, ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ, साउथ। जब सूर्य निकलता है, सूर्य कहां से निकलता हुआ प्रतीत होता है? ईस्ट साइड से, यानी पूर्व दिशा से। यहां पर ये क्या है? सन है, यहां से निकलता हुआ आपको दिखाई देगा। सूर्योदय के समय तो ऐसे ही दिखाई देगा, ठीक है।
इस कंडीशन में क्या होगा, जब भी परछाई वाले क्वेश्चन आते हैं, दो तरह के परछाई वाले क्वेश्चन आते हैं। एक तो वो क्वेश्चन होते हैं जिसमें दाईं या बाईं ओर आकृति बनती है, जो परछाई है वो दाईं ओर पड़ती है या बाईं ओर। एक तरह के इस तरह के क्वेश्चन होते हैं जिसमें परछाई आगे या पीछे की ओर पड़ती है। तो अभी क्वेश्चन क्या दिया गया है कि परछाई उसके बाईं ओर पड़ रही है। जब दाएँ बाएँ की बात कर रहे होते हैं क्वेश्चन में, दाएँ और बाएँ की बात कर रहे होते हैं, तो उनकी जो दिशा होती है वो या तो नॉर्थ होगी या साउथ होगी। क्यों होगी? अगर कोई व्यक्ति नॉर्थ की तरफ मुंह करके खड़ा है, नॉर्थ की तरफ यानी ऊपर की तरफ देख रहा है, तो सामने से रेज आ रही है ना, या सामने से तो किरणें आ रही है, इस साइड तो परछाई बनेगी नहीं, इस पूरी साइड तो परछाई बनेगी नहीं, परछाई कहाँ बनेगी? इस साइड बनेगी उसकी, ठीक है। परछाई कहाँ बनेगी? इस साइड बनेगी। इस साइड क्या होगा, अगर नॉर्थ की तरफ डायरेक्शन कर रखी है तो बाईं तरफ होगा। ये इसका जो नॉर्थ की तरफ अगर मुंह करके खड़ा है तो इस साइड दायां है और इस साइड जो है वो बायां है, तो यानी उसकी जो डायरेक्शन होगी परछाई की वो व्यक्ति के बाईं ओर होगी। वैसे ही अगर साउथ में हो तो अगर साउथ की तरफ फेस करके खड़ा है तो उसकी डायरेक्शन जो होगी वो किस साइड बनेगी? दाईं ओर बनेगी, जो उसकी परछाई है वो दाईं ओर पड़ेगी, ठीक है। तो अगर दायां और बायां होता है तो आंसर में जनरली आपका आंसर नॉर्थ और साउथ आता है, आगे और पीछे की बात करता है तो आपका आंसर ईस्ट और वेस्ट होता है। इतनी सी बेसिक बात समझने वाली थी, आप प्रैक्टिस करेंगे तो और क्लियर हो जाएगा ये। अभी हम बात करते हैं क्वेश्चन की। एक दिन सूर्योदय होने के बाद, सूर्योदय होने के बाद ये कंडीशन थी, ठीक है, ईस्ट नॉर्थ वेस्ट साउथ, ये कंडीशन है। अब क्या है, सुमेश और रतीश एक बाग में एक दूसरे की ओर पीठ करके खड़े थे, एक दूसरे की ओर पीठ करके खड़े थे, परछाई बिल्कुल उसके बाएँ पड़ रही थी, सुमेश की परछाई बिल्कुल उसके बाएँ पड़ रही थी। अब देखो बाएँ पड़ रही है तो नॉर्थ और साउथ की बात कर रहा होगा, मतलब एक इधर को इधर की तरफ मुंह करके खड़ा है, पीठ एक दूसरे की तरफ कर रखी है ना, एक तो नॉर्थ की तरफ मुंह करके खड़ा है, एक साउथ की तरफ मुंह करके खड़ा है, इनमें से कोई भी एक, ठीक है, एक नॉर्थ की तरफ एक साउथ की तरफ। अब क्या कहा है, सुमेश की परछाई बिल्कुल उसके बाईं ओर पड़ रही थी। जब परछाई बाईं ओर पड़ेगी, मान लो सुमेश यहां पर खड़ा है तो इसका दायां ये वाली साइड हो गई, इस ओर तो परछाई पड़ नहीं रही, पर, परछाई किधर पड़ रही है, इस साइड पड़ रही है इसकी परछाई। किसकी परछाई, सुमेश की परछाई, सुमेश की परछाई किस साइड पड़ रही है, इस साइड, इस वाली साइड में। जब भी तो बाईं ओर पड़ी, उसके बाईं ओर यानी सुमेश के बाईं ओर पड़ रही थी। रतीश का मुंह किस दिशा में है, तो अगर सुमेश यहां पर खड़ा था तो रतीश इसके अपोजिट खड़ा है, यानी इसका जो मुंह है किधर है, साउथ की तरफ है। ये कौन होगा, रतीश खड़ा होगा ना, इसका मुंह किस साइड में होगा? साउथ की तरफ, यानी कि दक्षिण की तरफ। ऑप्शन डी आपका सही आंसर हो जाएगा। तो पॉइंट याद रखने का ये था, बायां और दायां जब आता है क्वेश्चन में तो वो नॉर्थ और साउथ की तरफ मुंह करके खड़े हो सकते हैं, और अगर आगे और पीछे की तरफ परछाई आती है तो ईस्ट और वेस्ट की तरफ मुंह करके खड़े हो सकते हैं। अधिकतर चांस यही होते हैं, बाकी क्वेश्चन पर भी डिपेंड करता है। चलिए आज की क्लास के लिए इतना ही, बाकी डिस्कस करेंगे नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए धन्यवाद।